अल्यूमिनियूम स्पेस फ्रेम बनाने की शुरुआत दो हजार वेल्ड से होती है और ये सब हाथ से किये जाते हैं आपको सही होना चाहिए और सही फीलिंग भी लेदर की कटाई लेजर की बारीकी से होती है और वो भी सिर्फ पहतरीन ही चाहिए उसकी फील सही हो उसका ठक सही हो और गंध भी एकदम सही हो एकदम सही हो एकदम सटी एक लेदर चाहिए शानदार लकडी को तराश कर आटोमोटिव शोपीस बनते हैं बुक मैचर की कलाज साकार हो जाती है इस शाही खूश्चूरती के भीतर B12 पावर हाउस की ताकत छिपी है मानो मैजिक कारपेट पर सवार ही रोल्स रोईस सिर्फ दुनिया की बेहतरीन लक्षरी कार ही नहीं प्रिटिश एंजिनियरिंग की मिसाल भी है हर चीज होनी चाहिए फर्स प्लास ये सब आपको सिर्फ एक जगह मिलेगा वो है मेगा फैक्टरी ओफ रोल्स रोईस मोटर कार्ज अगर रोल्स रोईस फैंटम का नाम फीनिक्स होता तो शायद वो गलत नहीं होता क्योंकि वो 21 सदी के शांदार अंदाज में एक मशूर मोटर कार कंपनी का नया अवतार है इसमें आपकी उमीद के मताबिक सारी पारम पर एक शाही फिनिश जियोंकी तियों मौजूद है शांदार A-grade European Leather में लिप्टा खुबसूरत इंटीरिया किसी औसत डाइनिंग रूम से ज्यादा पॉलिश्ट वुड और वही जानी पहचानी शांद और स्मूद राइड इसके अलावा इसमें हैं एकदम नए जमाने की टेकनीक के कमाल जैसे फाइबर आप्टिक इल्यूमिनेटिट स्टार लाइट हेडलाइनर 15 स्पीकर 9 चैनल 420 वाट कमर्शल ग्रेड लेक्सिकन साउंड सिस्टम एक इशारे पर बदलने वाला 6-speed automatic transmission और और भी बहुत कुछ रोल्स रोइस के मोटर काब ब्रैंड को सबसे उम्दा टेकनीक के सहारे नई जिन्दगी दी है उसके नए मालिक BMW ने इसके बावजूद फैंटम उतनी ही ब्रिटिश है जितनी इसके दर्वाजे में समाए अम्ब्रेलाज जी हाँ, हर कार में छिपा रहता है टेफलान कोटिड हाइड ओवे अम्ब्रेला जो बटन दबाते ही बाहर निकलाता है इसके भीतर आपको लैदर और लकडी का मज़ा मिलता है जो ना सिर्फ आराम दे है बलकि जिसे हाथ से तराशा गया है इसकी इसी खासियत ने तो इसे दुनिया की बेहतरीन कार बनाया है लेकिन इसके नपे तुले बाहरी ठाट बाट के जहासे में ना आए इसकी नजाकत भरी सुन्दरता के भीतर जबरदस्त V12 एंजिन धड़कता है जो इस धाइटन की कार को सिर्फ 5.9 सेकिंज में 0-100 किलोमेटर की रफ्तार देता है जी हाँ ये है स्पोर्ट्स कार की रफ्तार नई फैंटम के मालिक चेकिविच की को जीवन भर अपनी रोल्स रोइस पाने की चाह रही रोल्स रोइस मेंस बेमिसाल क्वालिटी, शानदार खोबसूरती, खजब की परफॉर्मेंस, ये सबसे आगे बेशक बहतरीन है पुरानी शान और नए अंदाज की ये शाही सवारी बनाने में दो देशों में तीन मेगा फैक्टरीज की फैब्रिकेटिंग महारत काम आती है गुडवुड इंग्लिंड में अत्याधुनिक रोल्स रोइस फैक्टरी कई इनाम जीत चुकी है यहां हर कार को ओडर के मताविक हाथ से तराशने के लिए वर्करज की पूरी फॉज मौजूद है हर कार को पूरी तरह तराशने के काम में कम से कम दो महिने लगते हैं Dingolfing Germany में Phantom की Aluminium Steel Body को Corrosion Protection Treatment मिलता है लेकिन हर Phantom के बनने की शुरुवात जर्मनी में उंटर हलराओं में होती है यहां उभरे हुए Aluminium के 200 से अधिक सेक्शन्स और 300 alloy parts को जोडने और weld करने से कार का बेहत मस्बूत Space Frame और Body आकार लेते है सबसे पहले welders Aluminium के सेक्शन को शिकंजे में कसते हैं जो parts को एकदम सही सीध में पकड़े रहता है हर शिकंजा Space Frame का एक खास हिस्सा बनाने के लिए Custom Platform का का काम करता है फैंटम के पूरी तरह हाथ से वेल की हुई Body दुनिया में अब तक की सबसे बड़ी Aluminium Space Frame कार चैजी है स्टील के बजाए Aluminium लगाने से फैंटम का वजन सेक्डों किलोग्राम कम हो जाता है और उसकी चैजी Formula One कार से भी मजबूत हो जाती है लेकिन Aluminium से Space Frame बनाने का काम ज्यादा कठिन भी है ये टेड़ा काम है क्योंकि जब हम Aluminium के पार्ट को weld करते हैं तो हमेशा distortion होती है weld हमेशा सटीक होना चाहिए इसलिए ऐसे लोग चाहिए जो material को feel कर सकें Aluminium की welding में मुश्किल ये है कि अगर हाथ बहुत तेज चले तो ठंडा होने पर टाका टूप सकता है लेकिन अगर weld बहुत भी में हो तो धातू के बीच से जलने का खत्रा है जिससे पार्ट खराब हो सकता है Aluminium welding के लिए आपको सही हुनर चाहिए और सही feeling भी अगर हम 100 लोगों को Aluminium welding सिखाते हैं तो उनमें से सिर्फ 10 ही सही तरीके से कर पाते हैं पूरे 2000 टांके सही धंग से लग जाने पर ये बेहत मजबूत सुपर स्ट्रॉक्चर बनता है इसके एक मीटर के सेक्शन को सिर्फ एक डिगरी मोरने में 4 टन का जूर लगाना पड़ता है अब आती है बदलाव की घड़ी यानि बॉड़ी पैनल जोड़े जाते हैं Aluminium विस्तिमाल करने से बॉड़ी का वजन सिर्फ 850 किलोग्राम रहता है जो इसकी प्रतिद्वंद्वी काट से 200 किलोग्राम कम है सबसे नाजुकाम छट के धांची की वेल्डिंग का है सबसे पहले Aluminium की इतनी बड़ी छट को उठा कर सही जगह रखा जाता है वेल्डिंग की गर्मी से Aluminium की छट को खराब होने से रोकने के लिए तो मेटल वरकर्स को एगदम एक ही समय पर वेल्डिंग शुरू और खत्म करनी होती है वो بھی भी ना रुके इस तरह एक साथ वेल्ड करने से पूरी छट पर वेल्डिंग का दबाव बराबर रहता है और डिस्टॉर्शन यस्सिक उडन नहीं होती 40 cm का ये weld मोटर उद्योग में अलुमिनियम का एक सबसे लंबा और लगातार weld माना जाता है यहां मौजूद 1.500 में से सिर्फ 6 वरकर्ज ही ये काम कर सकते हैं बदकिस्मती से ये लंबा वेल्ड चोड़ की एक लंबी भद्धी रेखा छोड़ जाता है लेकिन जरा रुकिये इस बरकर को अपना काम तो पूरा करने दीजिए ये इसे घिस-घिस कर काच जैसा चिकना कर देगा फैंटम के बाकी बॉडी पैनल्स चोड़ने में भी इतनी ही सावधानी रखी जाती है कुछ फैक्टरीज में एक पूरी कार एक घंटे से भी कम समय में बन जाती है लेकिन यहां सिर्फ एक सेक्शन जोड़ने में एक घंटा लग सकता है टेक्निशन्स हर खांचे और फिटिंग को बार-बार नाप कर तब तक बारीक फेर बदल करते रहते हैं जब तक सब कुछ एकड़म फिटना हो जाए सारे बाडी सेक्शन्स लग जाने के बाद कार का नाम बढ़ जाता है बाडी इन वाइट ये नाम मोटर उद्योग के शुरुवाती दिनों की देन है जब कार की बाडी पर सबसे पहले सफेद प्राइमर लगाया जाता था हर बारीकी पर अचूख नजर शुरुवात के दिनों से ही रोल्स रोइस की पहचान रही है 1903 में एक गुम नाम लेकिन कमाल के एंजिनियर हेंडरी रोइस ने अपनी पहली कार खरीदी लेकिन उसकी क्वालिटी से संतुष्ट न होने के कारण उन्होंने खुद कार बनाने का फैसला किया ये कार इतनी अच्छी थी कि रोइस बहुत जल्द चार्ल्स रोल्स की नजर में आ गए जो लंडन के एक काम्याब कार डीलर थे दोनों ने मिलकर टे किया कि वो सबसे उम्दा कार बनाएंगे हेंरी रोइस और चार्ल्स रोल्स दोनों ही मिलकर बेहतरीन काम करना चाहते थे इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि रोल्स रोइस की करीब 65 पतिशत कारें आज भी सड़क पर हैं दुनिया में कोई और कार कमपनी इसके आसपास होने का दावा भी नहीं कर सकती 1906 में रोल्स रोइस ने एक ऐसी कार बनाई जो दे सिल्वर गोस्ट के नाम से आटोमोटिव की पहचान बन गई 15,000 मील तक बिना रुके टेस्ट रन के रिकॉर्ड तोड प्रदर्शन ने उसे दुनिया की बेहतरीन कार का खिताब दिलाया उस मॉडल की 7,000 से कुछ जियादा कारे बनी और उन्होंने कमपनी की कामियाबी की बनिया अधिजाली दसिल्वर गोष्ट एकदम बेमिसाल कार थी उसका डिजाइन बहुत उमदा था और वो बेहद टिकाओ थी इसलिए उसे इसनी कामियाबी मिली वो बहुत कमाल की थी 1907 से 1925 तक वो वो वाकी दुनिया की नंबर वन लगज़री कार थी रोल्स रोइस मोटर कार डिविजन चल निकली वो जानी मानी हस्तियों की मनपसंद कार बन गई 1980 में एक ब्रिटिश कमपनी समूह विकर्ज ने उसे खरीद लिया लेकिन चल्दी ही ये बात साफ हो गई कि इस पुराने शाही ब्रैंड को नई जिंदगी देनी होगी और ये नई जिंदगी 1998 में नई मालिक BMW ने दी BMW ने गुडवोड इंगलिंड में नई रोल्स रोइस फैक्टरी लगाई उसका एक ही मकसद था पुराने जमाने की कारिगरी और नई टिकनालोजी के मिलन से बाजार में सबसे शांदार हाथ से तराशी कार लाना 2003 में आई फैंटम रोल्स रोइस मोटर कार्ज की नई पीड़ी का पहला अवतार है फैंटम रोल्स रोइस लोगों की उमीदों का प्रतीक है सबसे पहले तो इसका अपना वजूद होना चाहिए अब दूसरे इसकी परफॉर्मेंस 100% से ज़ादा होनी चाहिए और ये सब बहुत ही नफीज धंग से होना चाहिए फैंटम की फिनिश्ट बॉडी इन वाइट उंटर हालराओ से ज़र्मनी में डिंग वॉल्फिंग पहुंचती है धातू के फ्रेम और बॉडी को जंग और गलन से बचाने के लिए सुरक्षा कबच पहनाना ज़रूरी है कई चरणों के इस प्रोसेस को इलेक्ट्रो कोटिंग या ई-कोटिंग कहा जाता है पैंट्जम की बॉडी एक घूबती हुई कन्वेयर मशीन रोड डिप पर चढ़ा दी जाती है जिसे आप कार वाश और कानिवल की सवारी के बीच की मशीन समझ सकते हैं कार एक के बाद एक साथ केमिकल्स में डुब की लगाती है कन्वेयर बॉडी को पूरा 360 डिगरी घुमा देती है ताकि भीतर और बाहर बराबर कोटिंग हो जाए ये रोड डिप मशीन फुटबॉल के तीन मैदानों से भी लंबी है और हर कार को इसका सफर तय करने में 45 मिनिट लगते हैं निकल्स मैंगनीज और जिंक फॉस्फेट बॉडी से गंदगी और चिकनाई हटा कर पेंटिंग से पहले गलन रोकने वाली बुनियादी परत चड़ा देते हैं और इसके बाद होती है असली E-Coating कार को DC Electric Charge देकर विपरी चार्ज वाले प्राइमर पेंट से भरे वैट में डुब की लगानी पड़ती है जैसे धातू चुम्बक से चिपकता है उसी तरह इस घुल में मौजूद पेंट सॉलिड धातू की बॉडी से चिपक जाते हैं इस तरहे कार के भीतर और बाहर चप्पे चप्पे पर गलन रोखने वाले प्राइमर पेंट की परचड़ जाती है इसके बाद कन्वेयर बेल्ट बॉडी वाइट को भटी में पहुचा देती है जहां उसे 70 मिनट तक 170 डिग्री सेल्सियस की गर्मी में तपारने से धातू पर ई-कोट एकदम चिपक जाता है अब ये नई फेंटम इंग्लेंड जाने और रॉल्स रॉइस मोटर कार बनने के लिए तैयार है हर एक नई फेंटम बॉडी इन वाइट को ग्रेट ब्रिटन ले जाकर यहां गुडवुड में रॉल्स रॉइस हेड़कॉर्टर और मैनुफैक्चरिंग प्लांट में पहुचाया जाता है गुडवुड प्लांट में तीन मुख्य बिल्टिंग्स है इसमें कमपनी का हेड़कॉर्टर है जहां फेंटम कारों पर कमाल की पॉलिश होती है और ये असेंबली जहां वरकर्स की पूरी फॉज घर फेंटम बॉडी को चलता फिरता आली शान अपार्टमेंट बना देती है प्लांट का डिजाइन भी उर्जा बचाने वाला और परियावरण के लिए दोस्ताना है ये कार कमपनी के लिए भी फाइदे मंद है जर्मनी से आई नई फैंटम बॉडिज का तीन महिने लंबा सफर गुड बुड फाक्टरी के सरफस फिनिश सेंटर में ही शुरू होता है सबसे पहले बारी आती है पेंटिंग की रोल्स रोइस कार्ड अपनी बेमिसाल पेंट फिनिश के लिए मशूर है इकोट, प्राइमर, कलर और सबसे उपर क्लियर सुरक्षा कवच मिलाकर पेंट की पाच परतों में रंगों की बेमिसाल गहराई और शीशे जैसी साफ चमक दिखाई देती है जो पियानो फिनिश कहलाती है पियानो फिनिश एकदम शीशे जैसे चिकनी होती है ये इतनी फ्लैट होती है कि फाइनल फिनिश में आप अपनी शकल देख सकते हैं ये फिनिश बाइस चरणों की प्रोसेस की देन है जिसमें रोबोट की बारी की और इंसानी कारीगरी का संगम दिखाई देता है कुल मिलाकर इसमें 45 किलोग्राम पेंट लगाया जाता है हैंड स्प्रे से सारे डोर शर्ट्स पेंट होते हैं और वो हिससे भी जहां रोबोट नहीं जा सकता जैसे पिछले गोल कबजे वगरा आगे का काम रोबोट का है जो बाहरी हिससे पर प्राइमर लगाते हैं यहां गुडबुड में रोबोट सिर्फ पेंट शॉप में काम करते हैं और उन्हें बेहद खास मकसद से रखा गया है पेंट कदर मोटाई के हिसाब से थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है इसलिए हम रोबोट की मदद लेते हैं और देखते हैं कि कार पर एकदम सही मातरा में पेंट लगे हाथ से स्प्रे करने पर इतनी सठीक पेंटिंग बहुत मुश्किल है अब दो रोबोट एकदम बराबर कोटिंग देने के लिए हर मिनिट सिर्फ 100 मिलिमीटर प्राइमर पेंट लगाते हैं अब बारी आती है कलर की यही से हर फैंटम को उसकी अनूठी पहचान मिलने लगती है यहां आम कलर्स का बड़ा जबरदस्त सिलेक्शन है लेकिन अगर आपकी जेब भारी है तो आप अपना हर मन चाहा शेड ओरडर कर सकते हैं हमारे पास करीब 44,000 कलर्स का पैलेट है 44,000 कलर्स यानि आपकी कार किसी यॉट, किसी कॉपरिट कलर स्कीम या आपके मन पसंद हैंड बैग से मैच कर सकती है हम कस्तमर की मांग के हिसाब से कोई भी पैंट कर सकते हैं एकदम सही फिनिश देने के लिए जरूरी है कि कलर और क्लियर कोट लगने के बाद सर्फिस फिनिशिंग वरकर्स कार को पूरी तरह घिस डाले इस काम के लिए ऐसा होनर चाहिए जैसा आप सोच भी नहीं सकते जब पैंट के सतहे के लहर खत्म हो जाती है और वो फ्लैट हो जाता है तो कार घिसने वाले को आवाज में बदलाव सुनाई देता है जिससे पता चलता है कि अब वो काम रोक सकता है ये बहुत मुश्किल काम है जिसमें बहुत ध्यान लगाना पड़ता है ऐसी जबरदस कारीगरी रोबोट के बस में नहीं है अंतिम क्लियर कोट के बाद सर्फिस फिनिशर हर कार को हाथ से पांच घंटे तक पॉलिश करते है आखर में एक इंस्पेक्टर पूरी कार की जांच करता है और मामूली सी कमी पर भी मूम की पेंसल से निशान लगा देता है अगर बाल भर का भी निशान रह जाए जिसे यहां मिटाया न जा सके तो कार आगे नहीं बढ़ती हम पूरी कोशिश करते हैं कि कोई खामी न रहे वही हमारा मकसद है फिर भी अगर पॉलिशिंग के बाद कोई खामी दिख जाए तो हमारी एक कीम पॉलिश करके उसे चमका देती है कोई भी ग्राहा कार के करीब आने पर सबसे पहले पेंट फिनिश देखता है और अगर वो अच्छी नहीं है तो इससे वो अंदाजा लगाता है कि बाकी की कार कैसी होगी फैंटम कार सर्फिस फिनिश सेंटर से तभी निकलती है जब उसके चप्पे चप्पे की फिनिश एकडम पर अफिक्ट होती है आपको दुनिया की बेहितरीन पेंट फिनिश मिलती है और कार पर रोल्स रॉइस का निशान होता है 12,000 वर्ग मीटर की इस लंबी चौड़ी मैनुफैक्टरिंग बिल्डिंग में फैंटम की चम चमाती बॉड़ी वर्ल्ड क्लास कार का रूप ले लेती है लेकिर इसमें समय लगता है हर कार को बनाने में औस्टन 450 घंटे लगते हैं और इस फैक्टरी में रोजाना सिर्फ 5 कारे तयार होती है कारों का निर्मान प्री असेम्बली से शुरू होता है यहां वर्कर्स की टीम बड़े हिस्से तैयार करती हैं जैसे डोर्स, इंस्टुमन पैनल्स और पावर ट्रेंज यहां रोल्स रोइस का मामला कुछ अनोखा है क्यूंके कारे हाथ से बनती हैं और हम लकड़ी और लैदर जैसी कुदरती चीजों से काम करते हैं इसलिए यह कभी-कभी बहुत मुश्किल हो जाता है फ्री एसेंबली में एक अनोखा काम सिग्निचर पैंथियन ग्रिल तयार करने का है मैं बहारी फ्रेम पर कोई खामी तलाश रहा हूँ अगर जरा सी भी खामी मिली तो इस फ्रेम को बदल कर नया बनाना होगा अगर पर कोई डेंट जैसा पड़ा है पता नहीं क्या है मुझे अपने जोन लीडर से बात करनी होगी और इसे बदलना होगा एकदम सटी ग्रिल तयार होने के बाद टेक्निशन उसे लगाते हैं और फिर इसके आइकॉनिक हुड भी सजावट को परखते हैं दिस्पिरिट अफ एक्स्टिसी मासकट 1911 में मशूर कलाकार चार्ल्स साइक्स ने बनवाया था और तब से ये हर रॉल्स रोईस की पहचान रहा है आज कल दिस्पिरिट अफ एक्स्टिसी को इस तरह लगाया जाता है कि इसे रिमोट कंट्रोल से ग्रिल के भीतर खींचा जा सके या टकर होने पर ये अपने आप दुबग जाए ये है मेन असेंबली लाइन जहां 11 स्टेशन पर कमाल की दस्तकारी दिखती है पहले स्टेशन पर काम की शुरुवात पेंटेट बॉडी शेल से होती है और ग्यारवे स्टेशन पर कार पूरी तरह से तयार होकर निकलती है फैंटम के चार मॉडल्स है उरिजिनल फो डोर सिडैन या सिलून उसके बाद चोड़े वील बेस वाली फैंटम जिसकी पिछली सीट पर टांगे फैलाने की 25 सेंटीमीटर ज्यादा जगय है फिर टू डोर कंवर्टिबल या ड्रॉप हेड कूपे और सबसे नया हार टॉप टू डोर कूपे मॉडल फैंटम के चारों मॉडल्स एक ही लाइन पर एक साथ बनते हैं और हर एक को ओर्डर के मुताबिक तराशा जाता है इस बी स्पोक प्रोग्राम में असी में त्विकल्प है रोल्स रोइस कस्टमर के लिए एकदम अलग गलव बॉक्स हुमिडोर से लेकर ट्रॉंक में समाए पूरे शैंपेन पिकनिक सेट तक कुछ भी बना सकती है हमारी असी प्रतिशत कारें किसी न किसी हद तक बी स्पोक हैं और ग्रागों को यही बात पसंद आती है कि उन्हें ऐसी अनोखी चीज़ मिल रही है जो कि सिर्फ उनकी है हाँ यह बहुत महंगी है पर उन्हें बहुत पसंद आती है उन्हें हमारे साथ मिलकर कार बनवाने में बहुत मज़ा आता है रोल्स रोइस जैसी कार खरीदना बहुत ही एमोशनल एक्सपीरियंस है आपको इतनी सारी अलग-अलग चीज़ें चुनने का मौका मिलता है एकडम मनचाहा रंग और मनचाहा डिजाइन मिलता है बीस्पोक डिजाइनर्स जब पूरी बारिकी के साथ डिजाइन तयार कर लेते हैं तो उनकी ड्रॉइंग और स्केचेज को डिजिटल 3D मौडल में ढाल दिया जाता है इस तरह डिजाइन कस्टमर्स को दिखाया जा सकता है और परखा भी जा सकता है कि ये कितना प्राक्टिकल है हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि ये डिजाइन असल में कार में ढाला जा सकता है अब सामने या स्क्रीन पर एक फ्रिज यूनिट देख सकते हैं इसके अंदर हम शैंपेन की तीन स्टैंडर्ड बॉटल्स रख सकते हैं ये पूरा पैकेज हमें कम से कम बदलाव और लागत पर कार के अंदर फिट करना होगा रोल्स रोइस के उम्र बहुत लंबी होती है इसलिए कस्टमर की कार में लगने वाला हर हिस्सा उम्र भर साथ देना चाहिए आप समझ जाते हैं कि इस कार की उम्र मुझ से ज्यादा हो सकती है तो कोई बात नहीं इसमें कोई शक नहीं कि इन कारों से हम इतिहास रचते हैं इसलिए हमें पूरा ध्यान रखना पड़ता है कि इसकी कॉलिटी हर तरह से रोल्स रोइस के स्टैंडर्ड की ही हो आइडेंटिफिकेशन नंबर और पेपर्स दिये जाते हैं जिन से पता लगता है कि उसकी क्या खासियत है असेम्बली लाइन से पहले स्टेशन पर सारा जोर इस बात पर है कि हर फैंटम में वही शांत और स्मूद ड्राइब मिले जिसके लिए रोल्स रोइस मशूर है इस टेशन में हम आवाज दबाने वाली चीज़ों को फिट करेंगे जो हाई फ्रिक्वेंसी और लो फ्रिक्वेंसी दोनों आवाजों को दबा देंगी वरकर्ज उबर खाबर सडकों पर टायरों की हलचल जैसी लो फ्रिक्वेंसी आवाज दबाने के लिए हाई देंसिटी फोम इंसुलेशन के टुकड़े लगाते हैं वो फॉल में लिप्टे बिट्यूमिन की साउंट प्रूफ पत्टियां भी लगाते हैं ये घना टार जैसा पदार्थ, खिच-खिच, खड़-खड़ और हवा के शोर जैसी हाई फ्रिक्वेंसी आवाजे दबाने में मदद करता है ये दोनों हिससे वारिंग हानस और कापेट बिचाने से पहले कार की बॉड़ी में लगाये जाते हैं इसलिए बिलकुल दिखाई नहीं देते, लेकिन पैसेंजर के लिए ये कार को नॉइस फ्री बनाये रखते हैं टेक्निशन्स आवाज दबाने वाली सामगरी के साथ अनूठे डबल डेक फ्लोर के नीचे रेजनेंस चेम्बर्स में दो बड़े-बड़े सब बूफर्स भी लगा देते हैं फिर स्टेशन नंबर टू पर टेक्निशन्स कार की चैजी में वाइरिंग फानिस बिछाते हैं इस पट्टी के अंदर करीब तेड़ किलोमीटर की वाइरिंग कार के सभी इलेक्ट्रोनिक पुर्जों को पावर और कंट्रोल देती है की मदद से सही जगह टिकाया जाता है इस उपकरण को एकदम सीध में रखना होता है ताकि ये कार के अंदर सही जगह बैट जाए इसके बाद टीक टोनो कवर को बोल्ट करके एकदम सीध में लाया जाता है अब सेशन नमबर फॉर पर टेक्निशन्स इंस्टुमेंट पैनल लगाते हैं ये कार कास्ट मैंगनीजियम का करीब साथ किलोग्राम वजन का बेहद मजबूत बेहद ठोस वन पीस क्रेडल है ये कार में लगने वाली एक सबसे जटल कास्टिंग है इसके वन पीस कास्टिंग होने की भी खास वज़य है कार बनाने के शुरुआती दिनों से ही यही वो हिस्सा है जहां खड़खड होती है क्योंकि इतने सारे छोटे छोटे पुर्जे एक साथ लगते हैं रोल्स रोईस में डैशबोर्ड के लिए इतनी बड़ी एलोई कास्टिंग लगा कर ये शुर मिटा दिया गया है इंस्टुमेंट पैनल लग जाने के बाद फैंटम में लकडी के बाकी हिस्से फिट किये जा सकते हैं लकडी पर हाथ की खुबसूरत कारी गरी शुरू से ही रोल्स रोईस के इंटीरियर्स की पहचान रही है फैंटम के इंटीरियर के बहुत से हिस्सों पर चम-चमाता लामिनेटिद वुड विनियर चड़ा रहता है सच कहें तो फैंटम के आम इंटीरियर में लकड़ी के ठके 42 हिस्से हैं और वो सब के सब यही रॉल्स रोइस वुड़ शाप में बनते हैं पूर्ट सेट बनाने में करीब एक महिना लग जाता है सिर्फ एक आम रेस्ट के लिए कटाई घिसाई के साथ तरह तरह की लकड़ी और बेहतरीन फरनिचर की कारीगरी के मिलन में कई दिन लग सकते हैं रोल्स रोइस में कारीगरी का भी बात बड़ा कमाल है इसलिए अक्सर घंटों काम करके हमें ये देखना होता है कि कार में वाकई बेहतरीन क्वालिटी का फरनीचर वर्क दिखाई दे इस वुड़ शॉप में दुनिया भर की तमाम तरहे की लकडिया मौजूद हैं जैसे रोज़वुड, बोलनट, आश और एल्म और बीस्पोग प्रोग्राम में तो आप्शन्स का कोई अंधी नहीं है एक कस्टुमर ने हमसे इंडियन एपल वुड लगाने को कहा और ये इंडियन एपल वुड का एक टुकडा है और फिलहाल में आपको बता दूँ, ये सिर्फ एक कार में लगी हुई है लकडी में मौझूद रेशे का बारीक और खुबसूरत खुदरती डिजाइन ग्रेन कहलाता है फैंटम के इंडियरिया में इंस्टुमेंट पैनल के बीच और बीच से दोनों तरफ की ग्रेन एक जैसी होती है यानि दाहिनी तरफ की ग्रेन बाई तरफ की नकल होती है ऐसी मैचिंग के लिए वेनियर की पड़ते एक दूसरे के बगल में खोल कर लगाई जाती है जिसे कहते हैं बुक मैचिंग इसे बुक मैचिंग कहते हैं क्योंकि असल में हम दो पन्ने खोल देते हैं उन्हें खोलते हैं ताकि वो मैच करें और मिरर में रिफलेक्शन जैसा दिखें बरफलाई एफेक्ट मिले इससे बुक मैच कहते हैं क्योंकि असल में हम बुकी खोल रहे हैं क्राफ्ट्स्वन वेनियर की हर परत को सीध में रखते हैं ताकि ग्रेन एकदम मिल जाए अगर ये ज़रा सा बाहर हो तो इस तरह ओवलाप करते हैं और फिर इसे सीधा एक चाकू से काट देते हैं हमने काट चाट करके इसको थोड़ा सीधा कर दिया है ये गाठें सीध में है ये छोर सीध में है और सेंटर भी सीध में है इसलिए पूरा पीस मैच हो गया है बुक मैचिंग से इंटीरियर का वुड कवर न सिर्फ एक जैसा रहता है बलकि कुछ दिल्चस्प इफेक्ट भी दिखते हैं देखिए बुक मैचर की कलाज साकार हो जाती है ये है एक चहरा बुड के स्पेशलिस्ट हर हिससे को हाथ से घिसकर रेशम जैसा चिकना कर देते हैं उसके बाद हर का वेनियर पार्ट सेट बेहथ चमकदार लैकर के six coating के लिए भेजा जाता है मापस आने पर वुड के स्पेशलिस्ट हर हिस्से को पॉलिश करके उसे बेदाग चमक देते हैं और इसे कार के भीतर के हिस्सों पर लगा देते हैं लक्डी से धके ये हिस्से आखिर कार अब असेमली लाइन के पाँचवे स्टेशन पर पहुंचते हैं जहां technicians इन्हें कार में लगाते हैं और ध्यान रखते हैं कि इनमें जरासी भी खरोच ना आए लकडी के हिस्सों में बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है लकडी को खराब किये बिना उसे फिट करने का सिर्फ एक मौका मिलता है लकडी को बार बार निकालना पड़ता है लकडी का काम दोबारा होता है जिसमें बहुत वक्त लगता है और काम रुप जाता है इससे बचना मुश्किल है पार्स पर खरोच आ जाती है निशान पड़ जाते हैं इसलिए स्टीव को उनकी मरमत करने पड़ती है इस पर इतना लैकर होता है कि हम घिस सकते हैं, खनोच हटा सकते हैं और पॉलिश बूथ में ले जाकर दोबारा पॉलिश कर लेते हैं अब फैंटम में जान डालने का वक्त आ गया है छटे स्टेशन पर दो टेक्निशन्स फैंटम की जानी पहचानी पावर ट्रेन चैजी पर लगाते हैं ये पावर ट्रेन हमारी मुखे कमपनी ने खास तोर पर रोल्स रॉइस के लिए तयार की है ये 6.75 लीटर V12 इंजिन है जो 453 होर्स पावर की ताकत देता है इसका बेहद फ्लैट कर्व रोल्स रॉइस की जबान में हवा में लहराने का एसास देता है ये घजब का कॉम्पैक्ट अल्यूमिनियम V12 एंजिन तहारती टप एंड रफतार देने के बजाएं लो एंड टॉक के लिए डिजाइन किया गया है लो एंड टॉक भारी गाड़ी को जोर जबरदस्ती के बिना रफतार देने की ताकत है इसके लिए रोल्स रॉइस ने डायरिक्ट फ्यूल एंजिन अपनाया जिसमें हर सिलिंडर को नपातुला इंधन मिलता है और वो ज्यादा ताकत और कुशलता से चलता है लो एंड टॉक की मदद से ये भारी भरकम कार रुकने से पहले सीधे दूसरे गेर में दोड़ जाती है रफतार के इसी निराले एहसास को लहराना कहा जाता है या रोल्स रोइस की भाशा में कहें तो वाफ्टिंग ऐसी भारी गाड़ी के लिए एक्सलेरेशन तो कमाल का है मानो मैजिक कारपेट पर सवार हूँ इधर असेम्बली लाइन पर दो टेक्निशन्स मिलकर पावर ट्रेन को मैट नाम की मोटर कैरियर पर लाते है ये मोटर कैरियर भारी वजन उठाने के काम आती है सबसे पहले पिछला और अगला एक्सल लगता है इसके बाद टेक्निशन फैंटम का आटोमाटिक ट्रांस्मिशन भारी भरकम एंजिन में कस देते है और उसके बाद सिर्फ प्रॉप शाफ्ट कसनी बाकी रह जाती है अब एक मोटर डिवन स्लेड फैंटम की उठी हुई बाडी के नीचे पावर ट्रेन सरकाती है और पूरी असेमली को उठा कर सही जगह रग देती है ये काम कहलाता है मैरिज अब टेक्निशन्स हर चीज को कस देते हैं और ध्यान रखते हैं कि हर बोल्ट सही टॉक पर कसा जाए एक आम मैरिज को पूरा होने में करीब देड़ घंटा लगता है इस तरह मैरिज होने के बाद कार में क्लासिक ग्रिल जैसी सजावटी चीजें फिट की जा सकती है मैं देख रहा हूँ कि सारे गैप बुनट से और तली से मिलते हूँ और ये वाला गैप उपर के तरफ चार मिलिमीटर होना चाहिए ये बहुत अच्छा गैप है और ये गैप बहुत स्मार्ट दिखता है सब कुछ बहुत ही अच्छा है तो ये फिनिश हो गया आठवे स्टेशन पर भी हाथ की कारिगरी जा रही है वरकर्स कार की विंडोज लगाते हैं जिसे कहते हैं ग्लेजिंग आम तोर पर ज्यादा कार्स बनाने वाले ओटोमेटिट प्लांट्स में एक रबोट सेल, फ्रन्ट और रियर ग्लास को कुछी पल में ग्लेज कर देता है वरकर्स एक स्पेशल गन की मदद से विंडोज के चारो तरफ एकदम सही मात्रा में मैस्टिक सीलर लगाते हैं उसके बाद दो वरकर्स वेट असिस्टर्स की मदद से विंड शील को उठा कर सेट कर देते हैं कार की बाहरी सजावट पूरी होने के बाद फुपसूरत अफोल्स्ट्री की बारी आती है फैक्ट्री की अपनी लेदर शॉप में हर कार के लिए पूरी अफोल्स्ट्री बनती है यहां मौझूद करीब साथ वेकर्स उननत तक्नीक और इंसानी महारत को मिलाकर रोल्स रोईस की हर कसोटी को पूरा करते हैं फैंट्म की खास बात वो क्वालिटी है जो हम कार में देते हैं और क्वालिटी की शुरुआत कच्चे माल से होनी चाहिए अगर कच्चा माल सही नहीं है तो फिर कुछ बही सही नहीं होगा फैंट्म के इंटीरियर के लिए नैच्रल ग्रेन लेदर की आसतन 75 वर्ग मीटर लंबाई या 18 हाफ हाइड्स की जरूरत पड़ती है पूरे इंटीरियर को सजाने के लिए लेदर शॉप के वरकर्स को 17 दिन चाहिए आम पैलेट में वैसे तो 15 कलर्स हैं लेकिन रोल्स रोईस कोई भी मन चाहा कलर तयार कर सकती है यहां हमारे पास रोल्स रोईस के कस्टमर्स के लिए उपलब्ध सभी कलर्स का एक छोटा सा नमोना है पैलेट में इतने सारे कलर्स हैं चाहे वो आम कलर हो या बिस्पोक के कलर्स हम उन सब को जमा नहीं रख सकते इसलिए हम प्रोडक्शन के लिए जरूरी कलर्स के नमोने ही रखते हैं सैंटम कार की भीतरी अफोल्स्ट्री बनाने की शुरुवात टैंड लेदर के इस पूरे पीश से होती है सबसे पहले एक इंस्पेक्टर हर टुकडे की बारिकी से चांच करता है वो देखता ही कि ग्रेन में कोई बदलाव या कोई धबा तो नहीं जिससे अफोल्स्ट्री के एकसार रूप में कोई कमी आ जाए हम कुतरन के छोटे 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 निशान और धब्बे देख रहे हैं हलका सा हाथ फेरने से छोटे छोटे उभार पता लग जाते हैं जिन पर निशान लगाना जरूरी है हर फिंटम कार के लिए लेदर के साड़े चार सो अलग अलग तुकडों की कटाई से पहले ताकि कहीं कोई कमीना रह जाए हम एक सबसे लंबी पट्टी इंस्ट्रिमेन पैनल के लिए काटते हैं ये एकदम कस्टमर की आँके सामने रहती है इसलिए ये एकदम साफ होनी चाहिए कोई भी धबबानी होना चाहिए कोई भी दागनी होना चाहिए कुछ भी नहीं एकदम साफ लेदर चाहिए अब लेदर कटाई की मेज पर आ गया है वैक्यूम की बदद से लेदर नीचे खिचा रहता है ताकि वो सरके नहीं उसके बाद लेजर से चलने वाला कंप्यूटर कंट्रोल्ड सेल्फ शापनिंग रेसिफ्रोकेटिंग ब्लेड आगे पीछे चलकर हर मिनिट 56,000 कट लगाता है सारे टुकडे कटने के बाद सिलाई कारेगर लेदर के पैनल सिलने का लंबा काम शुरू करते हैं इस काम का सबसे नाजुक हिस्सा है टॉप स्टिचिंग ये टांके सामने दिखाई देते हैं गुलाईं पर टांकों को बराबर रखना बेहत मुश्किल काम है और एक सबसे एहम पैनल ये डैश बोर्ड है जो ड्राइवर के सामने रहता है सबसे जरूरी चीज़ है ये स्टिचिंग जो की एकदम सीधी होनी चाहिए आप देख सकते हैं कि ये कितना मुश्किल काम है इसे एकदम सीधा रखने के लिए पूरा ध्यान रखना पड़ता है लेकिन हाथ के सिलाई होने के कारण ये एकदम सीधी नहीं हो बाती लेदर के बहुत से टुकड़े नीचे के पुर्जों की हिफाज़त के लिए फोम की महीन परत पर चिपकाए जाते हैं पॉल डैश बोर्ड की जो पट्टी तयार कर रहे हैं हमारे हसाब से कार की एक बड़ी खासियत है इसलिए इस पर ध्यान रखना जरूरी है क्वालिटी को रोल्स रोइस की कसोटी पर खरा रखना सीखने में कुछ महीने तो लगते हैं इसलिए पॉल यहाँ पर बहुत मुश्किल काम कर रहे हैं सीट्स को यहाँ सिर्फ अफोल्स्टर ही नहीं किया जाता बलकि उन्हें हाथ से बनाया भी जाता है यह एक RR1 फैंटम सीट है जिस पर कवर का पहला स्टेज चल रहा है यह कवर बहुत टाइट होते हैं इसलिए इस काम के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है यह सीम बैकबोर्ट के सीट में होनी चाहिए इसे एकदम सई जगे ले जाना बहुत जरूरी है सीट को असेम्बली लाइन में भीजने से पहले एक वरकर साउंड प्रूफ बूथ में सुनते हैं कि कहीं कोई खिच-खिच या खड़खड ना हो अब स्टेशन नमबर नाइन पर असेम्बली लाइन के वरकर्स फैंटम की शानदार सीट्स लगाते हैं यहाँ भी वेट असिस्टर की मदद से वरकर्स अकेले ही सीट्स लगा सकते हैं स्टेशन नमबर टैन पर पहुँचने पर फैंटम में सभी जरूरी फ्लूइद्स भरे जाते हैं और अब ये दोड़ने के लिए एकदम तयार हैं लेकिन उससे पहले इस पर रॉल्स रॉइस की आखरी चाप लगनी जरूरी है अब ये फैंटम रॉल्स रॉइस की आखरी चाप यानि कोच लाइन लगवाने के लिए तयार है कार के शोल्डर पर एक पतली सी दूसरे रंग की धारी ही कोच लाइन कहलाती है रॉल्स रॉइस पर ये कोच लाइन पेंट करने के लिए कोई मशीन ये रोबॉट काम नहीं आते पेंटर मार्क कोट अपने हाथ से हर कार पर कोच लाइन पेंट करते हैं मैं अकेला ही हूँ जो इस काम को कर सकता हूँ और कोई ये काम नहीं कर सकता इस काम को करने के लिए इसकी टेकनीक को साधना पढ़ता है एकदम सीधी लाइन पेंट करने के लिए मार्क महीन फ्रेंच चॉक का इस्तेमाल करते हैं अगर मैं ये फ्रेंच चॉक ना लगाऊं तो मेरी उंगलियां च्यों पकने लगेंगी और इतनी सीधी लाइन नहीं मिल पाएगी हर एक लाइन पेंट करने में तीन घंटे तक की मेहनत लगती है इतने सालों में मैंने हर कार का हिसाब रखा है मुझे मालूम है कि कौन सी कार गई है, कहां गई है बस ये नहीं मालूम कि उसका मालिक कौन है सिर्फ मैं ये इस काम को कर सकता हूँ ये सारी कार्ज मेरी है और स्टेशन नमबर 11 पर वील को लगा कर एंजिन चालू करके फैंटम को लाइन से बाहर किया जाता है लेकिन काम अभी खत नहीं हुआ है यहां से क्वालिटी कंट्रोल टीम का काम शुरू होता है कहीं भी जाने से पहले हर नई फैंटम कार को धेर सारे टेस्ट पास करने जरूरी है वाटर टेस्ट बताता है कि सवारी, सामान और एंजिन वाले हिस्से पूरी तरह वाटर टाइट है या नहीं टेस्टर कार को 20 मिनिट तक पानी की 73 हाई प्रेशर वाटर जेट्स में भिकोते हैं ये टेस्ट असल में मौनसून की नकल है हमें यकीन रहता है कि ये टेस्ट पास हो गया तो कस्टमर को कोई परिशानी नहीं होगी वाटर टेस्ट के दौरान एक टेक्निशन एंडि स्कूप की मदद से देखते हैं कि बॉडी पैनल के भीतर कहीं से पानी तो नहीं जा रहा अब तक तो इस तरफ से सब कुछ ठीक लग रहा है कम्प्यूटर नियंत्रित शेकर रिग में हाइड्रॉलिक रैम्स रिग पोस्ट को हिलाती हैं जिससे सस्पेंशन की परख होती है हम इससे आने वाली खिचकी जोर खड़ख़ सुन रहे हैं रोलिंग रोड टेस्ट के दौरान सार को 125 किलोमीटर पती घंटा की रफ्तार देकर परखा जाता है कि मुख्य सिस्टम सही डंग से काम कर रहे हैं या नहीं सड़क पर पूरी तरह आजमाय बिना कोई भी कार ना तो कस्टमर को दी जाती है ना ही डीलर को इसके सस्पेंशन खास्त और पर सेट किये गए हैं जिससे मानों ये सड़क पर तैरती जाती है ये सड़क के सारे गड़ों और दरारों के जटकों को अब्जॉब कर लेती है और आपको एक भी जटका महसूस नहीं होता और ड्राइविंग एक प्लेजर बन जाती है सारी आइज माईशों से गुजरने के बाद जितना हो सके परफिट साबित होने पर ये कार फिनिश लाइन पर पहुँचती है और कस्टमर के हाथों में जाने के लिए तैयार हो जाती है चक कविच्की जैसे कस्टमर्स को अपने ओडर के मताबिक फैंटम पाने में औसतन छे महीने लगते हैं चक उम्र भर से अपनी कार का इंतिजार करते रहे हैं इस सपने की शुरुवात 1907 के दशक में हुई थी जब उन्होंने टीवी पर रॉल्स रॉइस देखी थी उन्हें पहली ही नजर में इस कार से प्रेम हो गया मैंने यही कहा था कि एक दिन मैं यह कार जरूर लूँगा बड़े होने पर मुझे यही चाहिए चक यकीनन बड़े हो गए हैं और उन्होंने अपना सपना पूरा भी कर लिया है अब वो बेहतरी लग्शरी कार के मालिक है और यह कोई आम रोल्स रोईस का सपना नहीं था बलकि एक ही रोल्स रोईस चाहिए थी और वो थी कनवर्टिबल टॉप वाली रोल्स रोईस मेरे लिए वही सबसे बहतरी इनकार थी सच का हो तो मेरा सपना बिलकुल यही था कार में बैठ कर रूफटाप हटा कर दिन भर मस्ती में घूमने का इस लिए से देखता हो तो लगता है कि बिलकुल यही चाहिए थी यह बहतरीन है सबसे बहतरीन आज रोल्स रोईस फैंटम एक सदी की ब्रिटिश परमपरा और बहतरीन एंजिनेरिंग का संगम है इसे बनाने वाले सो देशों में फैली तीन मेगा फैक्टरीज में सेकडों बेमिसाल वरकर्स के हुनर और बारीकी पर निर्भर है उन्स सब का एक ही मकसद है मोर्टरिंग एक्सिलन्स